जामे रहे मानिया एदारा अनिशार पाड़ देने बच्चे थे रब दा कुरार जामे रहे मानिया एदारा अनिशार जामे आदेवेची आज जलसा प्यार आए जामे आदेवेची अज जलसा प्यार आए दूरों दूरों लोग आए अज भी नजार आए घामे रहे मानिया एदारा अनिशार जामे रहे मानिया एदारा अलिशान तवच्छो करो मैं क्यों ना केना जावा शेर कंगर पूर दी अजीम दर्सगाए इस दर्सगाउत रादियों इलाए एस दर्सगाउत रादियों इलाए हज़त मौलाना अब्दलवाहाव सैठार साहिब वो तश्रीफ लाए और अपने मख्सूस अंदाज में खिताब फर्माए السلام अलेकुम और रहमतुल्ह और बरकातु इनलहम्द लिल्लह इनल्हम्द लिल्लह नहमदु और नस्ताइनु और नस्ताउफिर। वनाओुद बिल्लह मिन शुरूर अन्फुसिना वमिन सैयात अमालिना मन यहदिह लिल्लह वला मुदिल्लह वमन युदिल्लह वला हादियला वाश्यद वन ला इल्लह वहदु ला शरीक अला वाश्यद वन मुहम्द अब्दु और रसूलु अमा बादु विन ख्यर अधिए किताब लुव वहद्यर वाद्यर वहद्यर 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 स्ल्लह अल्यु वस्ल्म वचर अमूर मुठथात है वफ्ल मुठथ इधा कि ङखति इì बिदाब अ वफ्ला बिदा दी अषठ इानार है उらखे उला से लानार रिझे उनार बिनार होग ए मकुर घॉत्म इर सब्सदानार कि इंच वेमि इखतिए उरिंखां। इन ल्लाह वमलाइकत हु युसलून अला नबी या ऐयुहा लजीन आमनू सल्वों अलैही वसल्लिमु तस्रीमा अल्लाहुम सल्य अला मुहमदियु वाल आल मुहमद कमा सल्यत अला इबराहीम वाला आल इबराहीम इनका हमीद मजीद अल्लाहुम बारिक अला मुहमदियु वाल आल मुहमद कमा बारत अला इबराहीम वाला आल इबराहीम इनका हमीद मजीद रब शरह ली सद्री वेस्र ली अम्री वहलु रुक्दद अ ल्सान इबराहीम इनका अल्ला इनका हमीद आपने कनता अलीम अल्हकीम आओ़ बिल्ही मिन श्शीतान इर्जीम मा कान मुहम्मद अबा आपा अदिं मिन रिजालिकुं वलाकिर रसूल अल्ही वा खातमन नबीन आज की कानफरंस का अन्वान है कुरान कानफरंस कुरान मजीद अल्हा तबारिक वताणा ने इनसानों की हजायत और रुष्ट के लिए इसको नाजल फरमाया कुरान मजीद के अंदर बहुत से हिदायत के सामान मुझूद है लेकिन कुरान मजीद के जो सबसे बड़े छे उन्वान हैं जिन उन्वानों पर कुरान मजीद में मुफसल तोर पर अल्हा ताला ने आयात को नाजल फरमाया है वो छे उन्वान हैं पहला उन्वान जिस पर कुरान मजीद तफसील के साथ बात करता है वो है तोहीद दूसरा उन्वान जिस पर कुरान मजीद तफसील के साथ जिसके बारे में अल्ह ताला ने आयात नाजल की हैं वो है रिसालतِ मुहम्मद रसूलूलाह सल लाह आलिह वसलम तीसरा उन्वान कुरान मजीद का बड़ा वो है इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्ला की राह में खर्च करना चोथा कुरान मजीद का बड़ा मौदू जो है वो है जिहाद फी सबीलिल्लाह और पांचवा कुरान मजीद का जो बड़ा और तफसीली मौदू है वो है कियामत पर एमान लाना और छटा कुरान मजीद का जो बड़ा और तफसीली मौदू है वो है कुरान मजीद पर एमान लाना कुरान मजीद की सदाकत हर एक मोजू बड़ी तफसील के साथ गुरान मजीद में उसका जिकर है यहां पर मुफ़तसर अंदाज में अल्ला की तुफीग से रिसालत मुहम्मद रुर्सूल अल्ला सल्लाला अलियु वसल्म के हवाले से चन्द गुजारिशाद आपके सामने रखूंगा नबी करीम S.A.W. की दाद के हवाले से एक मुस्लमान का क्या आधिदा होना चाहिए उस हवाले से जब تک एक एक इंसन एक मुसल्मान आठ चीजों पर एमान नहीं रखता उस वकत तक एनसन मुसल्मान नहीं हो सकता कितनी चीज़े आट चीज़े जब तक कोई भी मुसल्मान इन आट चीज़ों पर एमान नहीं रखता या इन में से किसी भी एक का मुनकर हो जाता है वो मुसल्मान नहीं कहलाता वो आट चीज़े कौन सी है पहली चीज़ अल्ला के रसूल जनाब मुहम्मद रसूल्लाव सल्लाव अल्यु वसल्म को अल्ला ताला का बंदा और बशर मानना जैसा के हम कल्मे में पढ़ते हैं अश्हदु अल्ला इलाह इल्लाह वहदहु ला शरीकला वाश्हदु अन्न मुहम्मदन क्या पढ़ते हैं आगे अब्दु हु वर्सूलु पहली चीज़ अल्ला के रसूल सल्लाव वालियु वसल्म पर इमान लाना के वो अल्ला के बंदे हैं और बशर है इसकी बेश्मार दलायल किताब सुन्त में मुझूद है सूर फुर्कान की अल्ला अगाज में फर्माता है अपने बंदे के लिए अल्ला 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 अल् आसरा बैबदी अपने बंदे पर और अपने बंदे को आसमानों की सेर फरमाई मुश्रीकीन मक्का का बहुत बड़ा इतराज ये था कि अपने बंदे को अपने बंदे को मुःम्मद र्रसूलाह ﷺ पर वही को क्यों नाजल किया और एतराज ये था कि अल्ला ताजा किसी फिरिश्टे को क्यों नहीं मुन्तखब कर रहा था अल्ला तबारिक अताला ने एक बंदे को क्यों मुन्तखब किया तो पहले अकीदा काइनात की इमाम जनाब मुहम्मद रर्रसूल अल्लाह सल्लाह आल्यु वाले से हमारा क्या होना चाहिए कि अल्लाह के बंदे हैं और बशर हैं इसके साथ-साथ बाद लोग ये इतराज करते हैं कि ये वहाबी लोग आल्लाह की रसोल सल्लाह वैसल्म को बशर कहते हैं अल्लाह की रसोल सल्लाह वैसल्म बशर जरूर है लेकिन हमारे जैसे बशर नहीं है अवजलतरीन बशर है इसकी तफसील आगे आएके इमदे contributor दूसरा अकीदा क्या होना चाहिए काइनात की इमाम جنابِ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حوالے سے عبدہو ورسول وہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر وحی کو نازل کیا ہے اور وہ کائنات کے لئے حادی اور کائنات کے لئے رابر اور کائنات کے لئے ایک نمونہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بنا کر بھیجا لقد کان لکم فی رسول اللہ عصوة حسنہ تمہارے لئے تمہارے پیغمبر وہ تمہارے لئے نمونہ ہے عصوة حسنہ ہے تیسرا عقیدہ ایک مسلمان کا اللہ کے رسول کائنات کے امام عرب کے درے یتیم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے وہ یہ کہ آپ عبد بھی ہیں آپ رسول بھی ہیں لیکن آپ افضل الرسول ہیں آپ تمام انبیاء سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو فضیلت اتا فرمائی ہے سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا عیسیٰ علیہ السلام تک تمام کے تمام کا بڑا ہی رتبہ ہے لیکن جو رتبہ کائنات کے امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں آیا وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آسکا آپ کائنات میں سب سے زیادہ افضل کائنات میں سب سے زیادہ اجمل کائنات میں سب سے زیادہ احسن کائنات میں سب سے زیادہ حسین کائنات میں سب سے زیادہ خوبصورت کائنات میں سب سے زیادہ آلہ کائنات میں سب سے زیادہ بہتر اور کائنات میں سب سے زیادہ اونچے تھے آپ کس طرح افضل تھے हसाद बिन थाबित की बट याद आई कि वाःसन मिनका लम तरकत तु आईनए वाजमल मिनका लम तलि दिनि साउ खलिकत मबर्रम मिन कल ईय्त काँनक कद खलिकत कमा तशाउ या साहब अजमार व्या सैद अलबशर मिन वजहिका अलमुनीर लकद नव्विर अल्कमर ला युम्किन स्थनाओ कमा कान हकु बाद अस खुदा बजरुक्तुई किस्से मुक्तसर आप किस तरह हुसीन? बलके हसीनों से भी ज्यादा हुसीन और यहां पर हुसीन नहीं कहा बलके अहसन कहा वा अहसन मिनका लम तरकत तुआईनी आप से ज्यादा हुसीन आप से ज्यादा खुबसूरत आप से ज्यादा सोना आप से ज्यादा मनमोना काईनात की किसी आँखने देखा ही नहीं और देखती भी कैसे वा अजमल मिनका लम तलिदिन निसाओ खुलिकता मुबर्राम मिन कुल लियाइब आप से ज्यादा अजमल आप से ज्यादा अहसन काइनात देखने से कासर है इसलिए कि अल्ला ताला ने आप के बाद आप से पहले आप जैसा कोई बनाया ही नहीं है और किस तरह आप को बनाया खुलिकता मुबर्राम मिन कुल लिहाई बिन काननक गद खुलिकत कमा तशाहू अल्ला ने आपको ऐसा बनाया जैसे आप सामने खड़े हों और आप कहते गए अल्ला आपको बनाता गया आप कहते चले गए अल्ला आपको बनाता चला गया नकाइश से पाक नकाइश से मुबर्रा हर किसम के हैब से पाक हर किसम की घल्टी से पाक हर किसम के एैब से लगने आपको पाक बनाया या साहिब लजमाल वया सै्यिद लभशर मेवजिकल मुनीर लकद नुव्विर अलकमर युमकिन सनाओ कमा कान पाकू बाद ऐस खुदा बुजरुग तूई किस्से मुक्तसर शायर कितनी प्यारी बात कहता है आपकी सनाएं करता है तारीफें करता है आपके चेहरे का जिकर आपकी मुस्कराहट का जिकर आपके दंदान मुबारक का जिकर आपके चलने का जिकर और ये सारे जिकर करते करते आखिर में क्या कहता है ला युम्किन उस्वनाओ कमा कान हको बाद ऐस खुदा बुद्रुक तोई किस सहे मुखतसर आपकी तारीफ क्या करूँ आपके बारे में क्या अलफाज बस्तमाल करूँ आपकी तारीफ मुमकिन नहीं है बस आपकी तारीफ के लिए ये अलफाद काफी है कि अर्श पर खुदा है और फर्श पर मुस्तफा है अर्श पर खुदा से बढ़कर कोई अजमत वाला नहीं कानात में अगर कोई हस्ति है तो मुहम्मद الرسول اللہ ﷺ की हस्ती है और किस कदर अजीम शख्सियत और किस कदर अजीम इनसान कि जहां जहां से गुजरते गए वहां वहां सहर होती रही वहां वहां बरकते ही बिखेरते गए वहां वहां आप रोश्निया चोड़ते गए अम माबत का डेरा है काइनात के इमाम है अबुबकर सिद्धीक साथ है रदी अल्लाह ताला अन्हुंद दुश्मन का खौफ अल्ला का हुकम सहाबा की फिकर हिजरत कर रहे हैं मदीरे की तरफ बूख और प्यास ने सताया है सिद्धीक एकबर साथ है सिद्धीक एकबर फरमाते हैं अल्ला के रसूल सल्ललाह अल्युश्म खाने के लिए कुछ नहीं है कोशिश करते हैं तलाश करते हैं देखते हैं एक विराने में एक जूमपड़ी नजर आती है और वो जूमपड़ी किस की है उम माबत की है जांकते हैं और देखते हैं कि शायद मसाफर को कुछ खाना मिonut्सर हो जाए कई दिनों से भूके और प्यासे हैं जांकते हैं कहते हैं अल्ला के रसूल सल्ललाह ओल्युश्म एक बुड़िया बेटी है एक कमज़ूर से बुड़िया बेटी है और उसके साथ एक कमजोर सी बक्री बंदी हुई है घर में न खाने का न पीने का सामान मौजूद नहीं है प्यास ने सताया है अब क्या करें खाने बूक ने सताया है आप चूपड़ी में दाखिल होते हैं और पूछते हैं पूड़ीया ये बक्री जो खड़ी है इसका दूद दो कर हमें नहीं पला सकती वो कहती है इसका दूद आपको कैसे पलाऊं ये तो मुद्दों से दूद देती ही नहीं है ये मुद्दों से दूद देती ही नहीं है अब ये अवजल الرसल और कािनाद का अफ़ल तरीन इनसान कािनाद का बाब बरकत तरीन इनसान कािनाद की अग्सिम हसली मुहम्मद रसूल रहницей मुहाइज outta आपने इजाधت चाही इजाधत मांगी उस भुड़िया से और आपने उसके थनो को हाध लगाया और हाथ लगाते ही दूद नीची आया और इस कदर दूद उसके थनों में बर गया आपने फर्माया सिद्धिक एकबर से कि सिद्धिक रदियल्लाहु ताला अन्हों बर्तन ले आओ बर्तन ले आए खुद भी पिया सिद्धिक एकबर को भी पिलाया और उस बुड़िया को भी फिलाया जब काइनात के इमाम सल्लालाहु ले सल्म वापस जाने लगते हैं वो बुड़िया कहती है इतने कमालाद दिखाकर इतने जमालाद देकर और इतने हसीन चेहरे देकर और आपके मुज़ाद देकर अब कहां जा रहे हो यहीं तहर जाओ अल्लाह की रसूल सल्लालाहु ले सल्म वापस चले जाते हैं मदीने और उम माबत का शहर आता है आकर देखता है कि हमारी जोपड़ी के तो हालात ही बदल गए है हर तरफ रोशनी है हर तरफ एक अजीब सी खुश्वू है एक रोशनियों की किरन है एक उमीदों की किरन है हर तरफ बकरी जो दूद नहीं देती उसके दूस से प्याले और बरतन भरे पड़े है अम माबत यह क्या माजरा है यह में क्या देखता हूँ कहा मुझे पता नहीं है एक बड़े ही हसीन चेहरे वाला एक बड़े ही अमदा शक्ल व सूरत रखने वाला एक बड़े ही आला किरदार वाला जब वो बोलता था तो ऐसे लगता था जैसे शहद टबक रहा हूँ उसके दंदान ऐसे थे जैसे के आस्मान की सफेद बिजली कड़कती हो उसकी चाल इसकदर आला उसका किरदार इसकदर आला था कि मैं खुद नहीं जान सकी कि वो आखिर इनसान था या फरिश्टा था तो जहां जहां से वो काइनात के इमाम गुजरते गए अल्ला ताला आपकी अफ़लियत और आपको आला काइनात के सामने दिखाता चला गया और यहां पर रसूल अल्ला सल्ल लाह अलिए वसल्म के हवाले से मैं ये भी जिकर करना चाहता हूं कि इसकदर आला रसूल है कि अल्ला तबारिक वताला ने चार मौको पर काइनात के इमाम जनाब मुहम्मद रसूल लाह सल्ल लाह अलिए वसल्म को अंबिया के सामने अल्ला ताला ने चार मौको पर आपको अफजल तरीन बशर और अफजल तरीन रसूल साबित किया उसकी पहली मिसाल क्या है? आप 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 अगर इस दुनिया में आ जाए और तुम्हारी रिसालते भी मुजूद हो और तुम नभी भी उस वक्त मुजूद हो तुम्हारे सर पर नभूवत का ताज भी सजा हो लेकिन मेरा आखरी पेगंबर मुहम्मद र्रसूल्लाह अजाए क्या तुम्हारे सर लेकिन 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 ले हाँ, आल्ला हम इक्रार करते हैं कि तेरा आखरी पिगंबर काइनात का इमाम मुहम्मद रर्रसूल लाह स्लिल्लाह लिए लिए इस दुनिया में आ जाए हम अपनी रिसालतों को छोड़ देंगे अपनी नबूवतों को छोड़ देंगे और उस आखरी पिगंबर मुहम्मद रर्रसूल लाह स्लिल्लाह लिए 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 पर इमान ले आएंगे ये आपकी फजीलत के लिए को कम बात है कि पिगंबर और रसूल वादा दे रहे हैं और वादा कौन ले रहा है अल्ला वादा ले रहा है और किस के लिए वादा ले रहा है काइनात के इमाम के लिए वादा ले रहा है दूसरे मकाम दूसरी जगा जब काइनात के इमाम जनाब मुहम्मद रर्रसूल ला सल्लाव अलिए वसल्म तमाम अंबिया सफों में हैं आप मेराज के लिए जा रहे हैं और जिबरील अमीन साथ है बुराक की सवारी है आप बैत-ul-मक्दस ठहरे और देखा वहाँ पर बड़े-बड़े अंबिया है आदम अलिएसलाम से लेकर इसा अलिएसलाम तक बड़े-बड़े पिगंबर बड़े-बड़े रसूल वहाँ पर मुझूद है और वहाँ एक अजीब माजरा है वहाँ पर एक अजीब मामला है देखते हैं कि मुसला-इमामत खाली है मुसला-इमामत खाली है अंबिया सब मुझूद है अल्लाहु अक्बर आज सब सोचते होंगे कि आज ये सादत हमें नसीब हो जाए वहाँ पर इसा अले इसलाम भी होंगे वहाँ पर मुसा करीम उल्ला भी होंगे इबराहीम खलील उल्ला भी होंगे वहाँ पर याकूब अले इसलाम भी होंगे सब मुझूद और सब की खुआश ये होगी کہ آج انبیاء کی امامت کا تاج ہمارے سر پر آئے جبریل آگے بڑھتے ہیں قَلَبْتُ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا کیا کہا جبریل نے کہا آج میں تمہیں بتاؤں امامت کا حقدار کون ہے انبیاء کی امامت کا حقدار آج وہ شخصیت ہے اللہ نے مجھے طاقت دی और मैं मश्रिक से लेकर मगर्ब, मगर्ब से लेकर शुमाल, शुमाल से लेकर जुनूब, सारी दुनिया का चक्कर लगा चुका और सारी दुनिया का चक्र लगाने के बाद इस नतीजे पर पहुँचा कि काइनात में सबसे अफजल तरीन अगर कोई हस्ती है तो वो मुहम्मद रुसूल लुह की है शल्लाहू अलेही वसल्म प्यारे पिगंबर को आगे किया और मसल्ला इमामत पर खड़ा किया और आपने किस की आपने इमामत की किस की आपने किस की इमामत की अंबिया की हजराद मैं उन लोगों से भी ये कहना चाहता हूँ जो आज दर दर पर फिरते हैं और ये कहते हैं हमारे इमाम की बात मान लो हमारे इमाम के ये फजाइल है हमारे इमाम ने इतने किताबे लिखी है हमारे इमाम की ये फकाहत है हमारे इमाम की ये जुर्ड है हमारे इमाम ने ये कारनामा किया है मैं कहता हूँ सारे इमाम क्या सारे अंबिया एक तरफ काइनात के इमाम मुहम्मद الرسول اللہ एक तरफ काइनात के इमामों को पढ़ाने वाले उनके उस्ताज वो भी इंसान इमाम अबू हनीफा रहिम हुल्ला के उस्ताज एक इंसान इमाम शाफी रहिम हुल्ला के उस्ताज एक इंसान इमाम मालिक रहिम हुल्ला के उस्ताज एक इसान इमाम अहमद बिन हंबल रहिम अल्ला के उस्ताज इमाम उनके उस्ताज भी इंसान इस तमाम आइमा के इस्ताज कौन थे? इसान थे लेकिन काइनात के इमाम जनाब मुहमद त र्रसूल बहुत यसलों दियुक्त استاذ कौन थे कौन थे रह्मान वो जात है रह्मान कौन जात है जिसने आपको قرآن सिखाया वो वो चीज़े सिखाई जो आप जानते नहीं थे काइनात में कोई भी बोलेगा अपनी अकल से बोलेगा अपने फहम से बोलेगा और गलती भी कर जाएगा लेकिन एक ही हस्ती है और वो हस्ती का नाम मुहम्मद रर्रसूल्लाह है सल्लालाहु आलेही वसल्म जो गलती उसे पाक और जब भी बोलेगा जब भी लब खोलेगा अपनी मर्जी से नहीं बलके अल्लाह की मर्जी से वमा यंतिकु अनिलहवा कभी नहीं बोलेगा सिर्फ जब भी बोलेगा अल्लाह के हुकम से उसके आर्डर से ही बोलेगा तीसरे मकाम कौन सा है اللہ اکبر عیسیٰ علیہ السلام जब दुनिया में आएंगे हमारा आकीदा है वो आस्मानों पर है और बहेसियत एक नभी रुसुल वो आस्मानों पर चले गए है जब वापस आएंगे कुर्ब कियामत मुझे बताईए क्या वो नभी बन कर आएंगे या उमदी बन कराएंगे किया इसाजी अलिए स्लां का मरतभा और मकाम कम है बताइए किया इसाजी स्लां का मरतभा है बड़े ही ऀजीम बड़े ही घाजीम इन्टान ल Columbus के नभी लेकि रास्मानों पर चले गए गर्वे कियामत जब आएंगे मुहम्मद الرسول اللہ ﷺ के उमती बन कराएंगे नभी नहीं बन कराएंगे ये नहीं कहेंगे के तुम्हे तो पता है तुम्ने कुरान में भी पड़ा है मैं जब गया था तो नभी के हैसी रसूल के हैसी इससे गया था अब मैं वापस आ गया हूँ अब भी मुझे रसूल मानो ये नहीं कहेंगे अब भी मेरी शरीयत को जो शरीयत मेल आया था उस शरीयत पर एमान लाओ नहीं बलके ईसा अले शरीयत की तरफ बनाएंगे और खुझ भी उसी शरीयत पर अमल करेंगे जो शरीयत मुहम्मद الرسول اللہ ﷺ लेकर आए और इसके बार चौती चीज़ अल्ला के रसूल ﷺ वो खातम النबीीन है ये इमान रखना भी जरूरी है इसके बगेर भी कोई इनसान कोई मुसल्मान मुसल्मान नहीं हो सकता अल्ला के रसूल ﷺ ने फरमाया मेरी मिसाल और मुझसे कبل जो अंबिया गुजरे हैं उनकी मिसाल एक घर की तरह है एक अमारत की तरह है उसको अमारत को बड़े खुबसूरत अंदाज से बनाया गया हो और देखने में वो अमारत बड़ी ही खुबसूरत महसूस हो लेकिन उस अमारत केंदर एक खामी ये हो कि उसमें एक इंट कम हो हर आदमी उसको देखने वाला ये कहे कि यार कितनी प्यारी अमारत है लेकिन ये अगर एक इंट लग जाए तो ये अमारत मुकमल हो जाए आप ने फरمایا मेरे मिसाल वो ही है वो इंट में आगया अंबिया की इमारत जो है वो पूरी हो गई अब मेरे बाद कोई नभी नहीं आएगा अना खातम नभी ना नभी या बादी मेरे बाद कोई नभी नहीं आएगा और इसी तरह आपने फरमाया मेरे जो नाम है अना मुहम्मद अना अहमद अनल्माही अल्दी यम्हु ल्लाहु बियाल्कुफर वानल्हाशर वानल्عाकिब आपने फर्माया मैं मुहम्मद भी हूँ मैं अहमद भी हूँ मैं हाशर भी हूँ मैं माही भी हूँ और मैं आकिब भी हूँ मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा और इसी तरह आपने फर्माया जो फजीलते अल्ला ताला ने तूसरे अंबियाओं से ज़्यादा मुझे अता की उन फजीलतों में एक फजीलत ये भी है कि अल्ला ताला ने मुझे खातम النबीईन बनाया इसके बाद पांचवी चीज़ क्या है वो ये है कि आपको खातम النबीईन मानने के बाद आपकी शरीयत को भी आखरी शरीयत मानना मिर्जाई बदबख वो भी आजान में ये पढ़ते हैं अश्यदुन्न मुहम्मद रर्रसूल्ला और मुसल्मा कजाब वो भी जो आजान देता था उस अजान में भी ये ही पढ़ता था अश्यदुन्न मुहम्मद रर्रसूल्ला लेकिन उनके दिलों के अंदर जो कुफर चुपा हुआ था वो क्या था वो समझते थे कि आपकी शरीयत के बाद जो शरीयत मिर्जा गुलाम एमध्-कादियानी पर आई है वो शरीयत रुसंदुनला संद लिल्लाय के बाद उस पर अमल करना जरूरी है इसलिए एक मुसल्मान उस वगत तक कामिल मुसल्मान नहीं बन सकता जब तक कि वो मुहम्मद रुसुनला वो को खातमन नियन भी माने और आपकी शरीयत को आखरी शरीयत माने और अल्ला का कुरान कितने खुबसूरत अंदाज से आपकी शरीयत की आपकी बात की तारीफ कर रहा है वमैं यब्तगी गईर लिसलाम दीरा फलैं युक्बल मिन और जो कोई भी इस इसलाम के बाद इस शरीयत के बाद किसी और शरीयत की तरफ बलाएगा वो शरीयत उस से काबल कबूल नहीं होगी वहुआ फिल आखरती मिन खासरें वो आखरत में खसारा पाने वालों मिस अल्यूम अक्मलतु लकुम दीनकु वएतममतु अलेकुम निःमती वरजीतु लकुम लइस्लाम दीना अल्ला तालाने आपके दीन मुकम्मल φर्मा दीया कामल दीया अक्मल दीया आपके बाद कोई और नبी भी नहीं आ सकता कोई और शरीयत भी नहीं आ सकती इसी के साथ छटी चीज़ क्या है मेरे दोस्तो छटी चीज़ ये है कि जनाब मुहम्मद रुर्सूलूल्लाई सल्लालाई आली वसल्म को काफ़त लिन नास सारी काइनात के लिए अल्लाई तालाई ने आपको बना कर बेजा है ये भी इमान जरूरी है ये इमान भी जरूरी है कि अल्लाई तबारिक वताला ने मुहम्मद रुर्सूलूलाई सल्लालाई वसल्म को एक जमाने के लिए नहीं बना कर बेजा ये भी मिर्जाईों का अकीदा है कि आप ठीक है नबी थे लेकिन आपके जाने के बाद अब आप नबी नहीं है अल्लाई क्या फरमाता है वुमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास ल्लाई ताला ने आपको सारे जहानों के लिए नबी बनाकर बेजा है और इसके बाद साथमी चीज़ क्या है वो ये है कि इन तमाम चीजों को मानने के बाद आपको अब्दुहु वरसूलुहु अब्द भी मानना रसूल भी मानना खातम नबियीन भी मानना अफजलतरीन भी मानना काफ़तल लिन्नास भी मानना उसके बाद आपकी शरीयत को आखरी शरीयत भी मानना साथवी चीज़ क्या है आपकी इताद और फर्माबरदारी करना बड़ा तवील मुदू है आपकी इताद और फर्माबरदारी और आखरी चीज़ क्या है आठवी इन तमाम चीज़ों में से किसी एक का इंकार करना या सब का इंकार करना इंसान को मुसलमान नहीं रहने देता इंसान दारे इस्लाम से खारष हो जाता है तो आज का आज का ये दर्स जो है इस को आपने याद रखना है कि एक मुसलमान का काइनात की अमाम जनाबِ मुहम्द रुषूल अलह शल्यालियु शल्ध Yourself के होाले से क्या अकीदा होना चाहिए अल्ला ताला से दुआ है अल्ला ताला हमें सही मान उमर किताब उस्ट पर अमल करने की तुफीक अता फर्माए वा आखिर दावाना अल्हम्दुल्ल्ह